omshanti, आपको स्वागत। omshanti, आप सबको स्वागत है। आज हम 6 अक्टूबर की शुरुआत में आप पहुँचे हैं। एक है दृष्टि के द्वारा आप किसी को क्रोध भी दिखा सकते हो, किसी को आप ईर्ष्या घृणा भी दिखा सकते हो अपनी नज़रों के द्वारा। तो हमारी जो ये दृष्टि है, हमारी जो आँखें हैं, इसको कहा जाता है आत्मा की जो अंदर दर्पण है उसको दिखा देना कि आप अंदर से हो कैसे। तो आपकी आँखें ही बता देती हैं कि आपके मन में क्या चल रहा है, आपकी बुद्धि में क्या चल रहा है। तो इसी तरीके से परमात्मा कहते हैं कि दृष्टि द्वारा शक्ति लेने और शक्ति देने वाले महादानी वरदानी मूर्त भवा। और परमात्मा एक और चीज़ कहते हैं कि कभी किसी क्रोधी व्यक्ति से नज़रों से नज़र नहीं मिलाना, उससे नज़र ना मिलाओ, उससे दूर हो जाओ तो बेटर है। नीचे देखो, साइड में देखो, पर उसको ना देखो, बिकॉज उसकी जो आँखों से जो क्रोध आ रहा है वो आपके अंदर प्रवेश कर सकता है, वाइब्रेशंस हैं वो। तो एक आत्मा अपनी इन दोनों आँखों से किसी के अंदर नेगेटिव भावना, नेगेटिव एनर्जी भेज सकती है और उसका असर उसके पूरे शरीर पर हो सकता है। इतनी डीप है ये बात। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं कि आगे चलकर जब वाणी द्वारा सेवा करने का समय व सर्कमस्टांस नहीं होगा, जैसे भी हम वाणी से सेवा करने की कोशिश कर रहे हैं, किसी को ज्ञान सुना दिया, किसी को मुरली सुना दी, किसी को हमने वरदान सुना दिया, तो परमात्मा कहते हैं आगे चलकर जब वाणी द्वारा सेवा करने का समय व सर्कमस्टांस नहीं होगा, तब वरदानी महादानी दृष्टि द्वारा ही शांति की शक्ति, जब बहुत चारों तरफ हंगामा शोरबाजी होगी, चारों तरफ पांचों तत्व हलचल में होंगे, तो उस समय आत्माएँ आपका ज्ञान सुनने के लिए या आपका यूट्यूब पे जाने के लिए तैयार नहीं होंगी वो। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं कि महादानी दृष्टि द्वारा आप उस समय आप उनको करुणा की दृष्टि, दान की दृष्टि, शक्ति की दृष्टि, शांति की दृष्टि, वो आपकी आंखों में देखें, उनको शांति महसूस हो। अगर हम खुद ही उस समय उथल पुथल में होंगे, अगर हम ही हाय तौबा करेंगे उस समय जब हमारा परिवर्तन का समय आ रहा होगा, पांचों तत्व उस समय हिल रहे होंगे, वहाँ पे धर्मों के झगड़े चल रहे होंगे, उस समय ही हम देखेंगे कि तीसरा महाविश्व युद्ध है वो विकराल रूप में चल रहा है, आगे विकराल विकराल स्वरूप ले लिया उसने। तो उस समय अगर हम खुद ही अगर हम हिले डुले होंगे तो परमात्मा कहते हैं तो आप औरों की सेवा कैसे करोगे। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं कि द्वारा शांति की शक्ति, प्रेम, सुख व आनंद की शक्ति का अनुभव करा सकेंगे अपनी सिर्फ दृष्टि के द्वारा। उनको आपने देखा और उनको आपने वो एनर्जीज फील कराई। जैसे जड़ मूर्तियों के सामने जाते हैं तो चेहरे द्वारा वाइब्रेशन मिलते हैं, इसलिए भगत लोग क्या करते हैं, देवी देवताओं की मूर्तियों के सामने जाते हैं, मुस्कुराते हुए देवी देवताओं की मूर्तियां होती हैं, उसको देख करके उनको भी क्या होता है, आनंद आता है, उनको कहते हैं वो। चेहरे द्वारा वाइब्रेशंस मिलते हैं, नैनों से दिव्यता की अनुभूति होती है।
तो अपने जब चैतन्य में ये सेवा की है तब जड़ मूर्तियाँ बनी हैं। जब हमने चैतन्य फिजिकल इस फॉर्म में जब हमने सेवा करी, उसके अनुसार हमारी जड़ मूर्तियाँ भी बनी हैं। इसलिए दृष्टि द्वारा शक्ति लेने और देने का अभ्यास करो, तब महादानी वरदानी मूर्त बनेंगे। <clears throat> तभी आप देखें भक्त लोग कहते हैं कि एक बारी प्रभु आपके नैनों के दर्शन हो जाएं, है ना। नयन कमल कहते हैं, हस्त कमल कहते हैं, मुख कमल कहते हैं। कमल मतलब कि शीतलता। तो इसलिए देवी देवताओं के नैनों को देख करके बोलते हैं प्रभु आपके नैनों के दर्शन हुए, आपकी आंखों के दर्शन हुए, आपके मुख के दर्शन हुए, है ना, आपके हस्त के दर्शन हुए। ऐसे देवता लोग ऐसे आशीर्वाद दे रहे होते हैं। तो परमात्मा कहते हैं ये सब कुछ आप भी कर सकते हो, लेकिन आपके लिए वो करने के लिए आपके अंदर शुद्धता, पवित्रता, औरों के प्रति वरदानी भावना उस समय हमारे अंदर अगर अभी से ही प्रैक्टिस नहीं करी, अगर अभी ही हम किसी से नफरत करते हैं, घृणा करते हैं, तो हमारे अंदर वो वरदानी भावना पैदा नहीं होती है, जिसका हमें ही नुकसान होता है, क्योंकि वो हमारे नेगेटिव कर्मों में चला जाता है और परमात्मा के अकाउंट में लिख दिया जाता है। तो ये सब कुछ है हमारा भीतरी युद्ध, जिसमें हमें जीत पानी है। हमें अपने अंदर को ही परमपिता परमात्मा से जोड़ करके वरदानी मूर्त अपने आप को बनाना है। ये करना कैसे है, इसलिए आप हर दिन मुरली सुने, लेकिन मुरली सुनने से पहले सेवन डेज का कोर्स जरूर करें, तब जाकर के शक्ति आएगी। omshanti इसके साथ।